Hello students, in this video we'll discuss chapter number 2, India, Location and Physical Features. बेटा इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि भाई अर्थ के ऊपर इंडिया कहाँ पर लोकेटेड है, साथ ही साथ हमारे इंडिया में कौन-कौन से Physical Features हैं। हम देखेंगे भाई हिमालयन माउंटेन्स कहाँ पर हैं, थार डेजर्ट कहाँ पर है, कोस्टल प्लेन्स कहाँ हैं, पेनिनसुलर प्लेट्यू हम इंडिया के किस पार्ट को कहते हैं। तो ये सब कुछ हमें इस वीडियो में, इस चैप्टर में डिस्कस करना है। भाई स्टडी मैप 2.1, ये जो एक्सरसाइज है वैसे गेट सेट सेक्शन में सॉल्व करवाती हूँ हर वीडियो में, पर आप इत्मीनान से 2.1 का मैप देखें और ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करें, जिससे क्या होगा तुम लोगों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। जब मैप में सारी चीज़ों को देखोगे, यहाँ पर कौन सा स्टेट है, यहाँ पर कौन सा स्टेट है, तो मैं ये सॉल्व नहीं कर रही हूँ, ये आपको खुद से सॉल्व करना है। चलें आगे। तो भाई पहले इंडिया के नाम की बात करें तो इंडिया का नाम है रिपब्लिक ऑफ इंडिया। क्या नाम है हमारी कंट्री का? हमारी कंट्री का नाम है Republic of India. Official name हमारी कंट्री का है रिपब्लिक ऑफ इंडिया। ये सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है, ये तो आपको बचपन से पता ही होगा। हमसे ज़्यादा एरिया वाली छः कंट्रीज हैं, Russia, Canada, China, USA, Brazil, Australia, और इन छः के बाद सातवां आता है हमारा इंडिया। तो हम सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री हैं। सिक्स हमारे आगे कौन है? Russia, Canada, China, USA, Brazil, Australia. और हमसे बाद में कौन है बच्चा? एट्थ नंबर पे आता है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना का नंबर कौन सा है बच्चा? एट्थ। क्या इतनी चीजें क्लियर है? चलो अब यहाँ पर लिखा है India after China is the second most populous country in the world. तो ये बात अब हो गई है गलत, because we are the most populated country in the world. अब यहाँ पर चाइना आएगा और यहाँ पर इंडिया। आई बात समझ में? China after India is the second most popular populous country in the world, क्योंकि अब हमने पॉपुलेशन में चाइना को भी पीछे छोड़ दिया है। Now we are the first most populated country in the world. अब लोकेशन और एक्सटेंट की बात करें तो बेटा लोकेशन और एक्सटेंट में ये बात ध्यान रखो, पहले ऐसे समझो, देखो ये है हमारी अर्थ, ये वो लाइन है इक्वेटर जो अर्थ को टू हाफ में डिवाइड कर देती है। इसको हम बोलते हैं सदर्न हेमिस्फीयर और इसको हम बोलते हैं नदर्न हेमिस्फीयर। तो इक्वेटर ने पूरी अर्थ को दो हाफ्स में डिवाइड कर दिया, नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में। ठीक हुई बात। फिर एक लाइन और बनी जिसकी भी डिग्री ज़ीरो थी, क्या थी? ज़ीरो डिग्री। इसने फिर अर्थ को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, यहाँ पर हुआ आपका वेस्टर्न हेमिस्फीयर और इस साइड हुआ आपका ईस्टर्न हेमिस्फीयर। तो क्या इतनी बातें समझ में आ गई? अब चारों को समझ लो एक बार। देखो चारों हेमिस्फीयर की बात करेंगे हम। इक्वेटर ज़ीरो डिग्री था जिसने अर्थ को नॉर्दर्न और सदर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड किया। ज़ीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन था जिसने अर्थ को ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में डिवाइड कर दिया। तो इंडिया कहाँ पर है? तो देखो इंडिया है यहाँ पर। तो मुझे बताओ इंडिया ये वाला ईस्टर्न हेमिस्फीयर है ये, और ये है वेस्टर्न हेमिस्फीयर, ये वाला सदर्न हेमिस्फीयर है, ये वाला नदर्न हेमिस्फीयर में, नदर्न हेमिस्फीयर है। तो बताओ इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में? ऑब्वियसली बात है इंडिया नदर्न हेमिस्फीयर में। फिर पूछा जाएगा इंडिया ईस्टर्न हेमिस्फीयर में कि वेस्टर्न में, कहाँ पर है? इस साइड में है ना, ईस्टर्न साइड में। तो इंडिया किस साइड में हुआ? ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। क्या इतनी बातें क्लियर हैं? तो फिर से एक बार देख लो, ये रहा अर्थ, ये रहा इक्वेटर, ये रही ये tropic of cancer 23 and half degree, यहाँ पर लोकेटेड है हमारा इंडिया। ठीक है बात। तो पूरा इंडिया नदर्न हेमिस्फीयर में है और पूरा इंडिया ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। अब इतनी बातें नहीं बोलना है बेटा आपको, ठीक है। चलो बुक में क्या लिखा है वो पढ़ लेते हैं। India is located in the northern and eastern hemisphere. पूरा के पूरा इंडिया नदर्न हेमिस्फीयर में लोकेटेड है और ईस्टर्न हेमिस्फीयर में लोकेटेड है। It is situated in the southern part of Asia. Asia के सदर्न पार्ट में लोकेटेड है। एशिया एक कॉन्टिनेंट है और एशियन कॉन्टिनेंट के सदर्न पार्ट में है India. At the head of Indian Ocean. बेटा जो हमारा इंडिया है ये किसके हेड पर है? इंडियन ओशन के। इंडिया के नीचे है इंडियन ओशन। जो मेनलैंड है इंडिया का वो एक्सटेंड करता है रफली between 8 degree 4 minute north latitude in the south and 36 degree, 37 degree 6 minute in the north. देखो अच्छे से समझना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा। यहाँ पर ये किससे स्टार्ट हो रहा है? 8 डिग्री 4 मिनट से नॉर्थ, क्या बोलेंगे इसको? नॉर्थ। और यहाँ पर ये खत्म किस पे हो रहा है? 37 डिग्री 6 मिनट, ठीक है, ये भी नॉर्थ। यहाँ पर इंडिया किससे स्टार्ट हो रहा है? 68 डिग्री 7 ईस्ट। खत्म कहाँ पर हो रहा है? 97 डिग्री 25 मिनट पे। क्या इतनी चीज़ें क्लियर हैं? इंडिया का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? किस लैटिट्यूड से इंडिया स्टार्ट हो रहा है? 8.4। किस लैटिट्यूड पे इंडिया खत्म हो रहा है? Thirty seven thirty seven degree six minute पे। अगर हम वेस्ट की बात करें तो वेस्ट में कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? देखो इंडिया का ये वेस्ट साइड है, इंडिया का ये ईस्ट है, इंडिया का ये वेस्ट है। पर अगर हम पूछे कि इंडिया किस लॉन्गिट्यूड से स्टार्ट हो रहा है तो आप क्या बोलेंगे? 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से। ठीक कोई बात, क्योंकि ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, इसलिए यहाँ पर ईस्ट लिखेंगे। और ख़त्म कहाँ पर हो रहा है? 97 डिग्री 25 मिनट पे, कहाँ पर? ईस्ट में।
चलो, तो इतनी बातें तो क्लियर हो गई होंगी। इंडिया का जो मेनलैंड है वो रफली एट डिग्री फोर मिनट से thirty seven degree six minute latitude है ना, और दोनों के आगे क्या लिखा है, नॉर्थ नॉर्थ, क्योंकि इंडिया पूरा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। फिर sixty eight degree seven minute east से लेकर के ninety seven degree twenty five minute तक, ठीक है। तो ये हो गई हमारे इंडिया की लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट। जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जिसकी डिग्री है twenty three and half north, वो ऑलमोस्ट इंडिया को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर देती है। ऑलमोस्ट बोला बेटा, परफेक्टली इक्वल नहीं, पर almost half away through the country. जैसे ये रहा इंडिया, तो इंडिया के यहाँ से हाफ पार्ट से होके जाती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। जो नदर्न पार्ट है इंडिया का, उसे उस वो ब्रॉडर है as compare to southern part. पता नहीं है स्टाइलर क्यों नहीं चल रहा है प्रॉपर, देखो फिर छूट जा रहा है। तो बेटा ऐसा कहा गया है कि जो नदर्न पार्ट है ये ब्रॉड है as compare to southern part. अगर हम नदर्न पार्ट से कंपेयर करें तो सदर्न पार्ट थोड़ा सा नैरो है। क्लियर हुई बात? अगर हम नॉर्थ साउथ एक्सटेंट की बात करें कि भाई ये जो मेनलैंड इंडिया है इसकी नॉर्थ साउथ एक्सटेंट कितनी है, नॉर्थ साउथ की बात कर रहे हैं मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं बेटा, यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस कितना है, 3214 मीटर। और अगर हम ईस्ट वेस्ट की बात करें तो वह है 2933। क्लियर हुई बात? चलो, जो लेंथ है कोस्ट लाइन की along the mainland of India is about 6100 kilometers. कितनी है? 6100 किलोमीटर्स। कोस्ट लाइन कितने की है? 6100 किलोमीटर। यहाँ से कोस्ट लाइन स्टार्ट होती है, ये पूरी कोस्ट लाइन हमारी कितने की है? 6100। अब हम कोस्ट लाइन को डिस्कस करेंगे बेटा। तो कोस्ट लाइन क्या होती है? वो पार्ट जो सीधे किससे जुड़ा हो, ओशन से जुड़ा हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, कोस्ट लाइन। तो अगर हम बात करें कि जो मेन लैंड इंडिया है उसकी कोस्ट लाइन कितनी है, तो वो है 6100 किलोमीटर। पर आइलैंड ग्रुप्स की बात करें तो आइलैंड ग्रुप्स की कोस्ट लाइन टोटल मिला के कितनी हो रही है, 7514। ठीक हुई बात। इंडिया, इंडिया मेनलैंड, देखो यहाँ से अगर मैं बात करूँ इंडिया मेनलैंड तो 6100 खत्म हो जाएगा, पर अगर मैं अंडमान एंड निकोबार लक्षद्वीप को भी मिला लूँ तो ये टोटल कितना जाएगा, 7514। क्या इतनी बातें समझ में आई कि भाई इंडिया मेनलैंड की जो कोस्ट लाइन है वो 6100 है, पर हमारा अंडमान एंड निकोबार भी है, हमारा लक्षद्वीप भी है, इनकी कोस्ट लाइन को इंक्लूड कर लिया जाए तो हो जाएगा 7514।
अब बेटा हम बात करेंगे केप कोमोरिन की। तो केप कोमोरिन कहाँ पर है? कन्याकुमारी के पास है। ये सदर्न मोस्ट टिप है मेनलैंड ऑफ इंडिया का, इंडियन मेनलैंड का सदर्न मोस्ट टिप क्या है? केप कोमोरिन। और ये किसके पास है? कन्याकुमारी के पास है। पर अगर हम पूरी कंट्री की बात करें कि भाई पूरी कंट्री जिसमें अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप सब आ जाएगा, उनका सदर्न मोस्ट पॉइंट क्या है? तो क्या बोलोगे आप? इंदिरा पॉइंट, जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पर है। The southern part of India is a peninsula. India का जो सदर्न पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये पेनिनसुला है। It divides the northern part of the Indian Ocean into Arabian Sea on the western side and Bay of Bengal in the eastern side. अब बच्चा जो, अ, पहली बात तो यहाँ पर पेनिनसुला का मतलब समझो, पेनिनसुला क्या होता है? Part of land covered by water from three side is called peninsula. Peninsula आप उस ज़मीन को कहेंगे जो तीन साइड से पानी से ढका हो, चारों साइड से पानी से ढका हुआ होगा तो वो तो क्या हो जाएगा? आइलैंड। पर तीन साइड से पानी से ढका हुआ है तो वो क्या होगा? पेनिनसुला। तो इंडिया का जो सदर्न पार्ट है वो कैसा है बेटा? पेनिनसुला है। ठीक है बात, क्या है? पेनिनसुला। पेनिनसुला क्या होता है? ज़मीन का वो टुकड़ा जो तीनों साइड से पानी से ढका हुआ है उसे पेनिनसुला कहेंगे। तो ये जो पेनिनसुला की टिप है ये इंडियन ओशन को टू ब्रांचेस में डिवाइड कर देती है या टू में डिवाइड कर देती है। इस साइड होगा हमारे पास अरेबियन सी और यहाँ पर होगा हमारे पास बे ऑफ बंगाल। ठीक है बात, यहाँ पर नीचे साउथ में इंडियन ओशन, ईस्ट में मिलेगी बे ऑफ बंगाल, वेस्ट में मिलेगा अरेबियन सी। इंडिया की कॉमन लैंड बाउंड्रीज हैं बच्चा पाकिस्तान, अफगानिस्तान के साथ नॉर्थ वेस्ट में, चाइना, नेपाल, भूटान है नॉर्थ में, और म्यांमार, बांग्लादेश है ईस्ट में। म्यांमार, बांग्लादेश ईस्ट में, चाइना, नेपाल, भूटान नॉर्थ में। क्लियर हुई बात? इंडिया की कॉमन लैंड बाउंड्रीज हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान के साथ नॉर्थ वेस्ट में, चाइना, नेपाल, भूटान है नॉर्थ में, म्यांमार, बांग्लादेश है ईस्ट में। Our neighbour across the sea, और सी में हमारे नेबर हैं बच्चा श्रीलंका और मालदीव्स। इंडिया और जो श्रीलंका है वो सेपरेट है पाक स्ट्रेट से, एक नैरो स्ट्रेच है वाटर का, जैसे ये रहा इंडिया और ये रहा श्रीलंका, ये रहा इंडिया और ये रहा श्रीलंका। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में ये जो नैरो पैसेज है, नैरो स्ट्रेच है, उसे क्या कहते हैं? पाक स्ट्रेट। अब हम पॉलिटिकल डिविजन्स को देखें तो बच्चा इंडिया में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, 28 राज्य हैं और 8 क्या हैं? यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश। ठीक है बात, 28 स्टेट्स, 8 यूनियन टेरिटरीज, तो स्टेट्स को बोलते हैं राज्य और यूनियन टेरिटरीज को बोलते हैं केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। इसके अंदर इंक्लूडेड है national capital territory of Delhi. जो प्रेजेंट डिवीजन है इंडिया का स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में, ये मोस्टली लैंग्वेजेस के बेसिस पे हुआ है। अगर हम बात करें कि भाई इंडिया में इतने जो डिफरेंट स्टेट्स हैं इनको किस तरीके से डिवाइड किया गया है, तो बेसिकली इनकी बाउंड्रीज बनी है on the basis of language. Gujarati बोलने वाले एक रीजन में, मराठी बोलने वाले एक रीजन में, उड़िया, तमिल, तेलुगु। जो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं। The states and union territories are administrative units. जो स्टेट्स हैं उन्हें फर्दर डिवाइड किया गया है डिस्ट्रिक्ट और तहसील में। स्टेट्स को फर्दर डिवाइड किया गया है डिस्ट्रिक्ट और तहसील में। In the latest reorganisation of states, अभी फिर से जो लेटेस्ट रीऑर्गेनाइजेशन हुआ उसमें जो तेलंगाना था उसे क्रिएट कर लिया गया किससे? आंध्र प्रदेश से। ठीक हुई बात। तो पहले आंध्र प्रदेश एक स्टेट था, अब उससे थोड़ा सा पार्ट तोड़कर, थोड़ा सा नहीं थोड़ा ज़्यादा ही पार्ट लेकर क्या बना दिया बच्चा, एक नया स्टेट जिसका नाम है तेलंगाना। अब ये जो बात आपको बचपन से पता होगी, जिसे नहीं पता होगी वो उसको एक चांटा मार लेना अपने आप को, थोड़ा सा हल्का सा। देखो राजस्थान हमारा सबसे बड़ा स्टेट है और जो गोवा है वो सबसे छोटा स्टेट है। इंडिया का largest state Rajasthan, smallest state Goa. अब हम बेटा Physical Features को डिस्कस करेंगे। इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, ये पूरे एशिया से थोड़ा सा, रेस्ट ऑफ द एशिया से थोड़ा सा सेपरेटेड है। किससे सेपरेटेड है? हिमालय से। फिर से मेरी बात सुनना बच्चा, जो इंडिया है, पाकिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, ये एशियन कंट्रीज हैं बच्चा, पर ये एशिया से थोड़ा सा रेस्ट ऑफ एशिया से अलग है। क्यों? क्योंकि, अ, इन, बाकी एशिया और इनके बीच में आ जाते हैं Himalayan mountain ranges and has a distinct geographical identity. और इन, ये इन एरियाज की थोड़ी सी डिस्टिंक्टिव ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी होने के कारण इस पर्टिकुलर रीजन को हम क्या कहते हैं, इंडियन पेनिनसुला या इंडियन सब कॉन्टिनेंट। सॉरी पेनिनसुला नहीं, गलत होगा वो, इंडियन सब कॉन्टिनेंट। क्या कहते हैं? इंडियन सब कॉन्टिनेंट। वो गलती से निकल गया इंडियन पेनिनसुला। ठीक है बात। इनकी डिस्टिंक्टिव ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी के कारण, इनके रेस्ट ऑफ एशिया से अलग होने के कारण इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश को क्या कहते हैं? इंडियन सब कॉन्टिनेंट। इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है जिसमें आपको वैरायटी में Physical Features मिलेंगे, हाई माउंटेन्स मिलेंगे, एक्सटेंसिव प्लेन्स भी मिल जाएंगे, बड़े-बड़े माउंटेन्स हैं, प्लेन्स हैं, प्लेट्यूज हैं, फर्टाइल रिवर वैलीज हैं। ठीक है, तो इंडिया को हम फाइव फिजिकल डिवीजन में बांट सकते हैं। वो पांच, वो फाइव फिजिकल डिवीजन है नदर्न माउंटेन्स, जिसे हम हिमालयन माउंटेन्स भी कहते हैं, northern plains, peninsular plateau, coastal plains and islands. पहले हम नदर्न माउंटेन्स को पढ़ेंगे।
अब बेटा हम लोग डिस्कस करेंगे नदर्न माउंटेन्स को, जिन्हें हम हिमालयन माउंटेन्स भी कहते हैं। बहुत सारी माउंटेन रेंजेस बच्चा हर डायरेक्शन में निकलती है। कहाँ से? पामीर नॉट से। पामीर नॉट कहाँ पर है? सेंट्रल एशिया में। सेंट्रल एशिया में पामीर नॉट है, जहाँ से हर डायरेक्शन में क्या निकलती है? माउंटेन रेंजेस। ठीक है, तो जो काराकोरम रेंज है या जो हिमालय है, ये लोकेटेड है along the north frontier of India. India के नॉर्थ में आपको काराकोरम मिलेगा, हिमालय मिलेगा। ये highest young fold mountain ranges हैं इन द वर्ल्ड. टॉप टेन जो पीक है बच्चा पूरे वर्ल्ड की, दस सबसे ऊंची चोटी, वो दस की दस ऊंची चोटी आपको हिमालयन माउंटेन्स में ही मिल जाएगी। ठीक हुई बात। तो जो काराकोरम है और हिमालय, पहली बात तो वो इंडिया के नॉर्थ में है, ये बात ध्यान रख लो। दूसरी बात आपको जो याद रखनी है, ये highest young fold mountain ranges हैं पूरे वर्ल्ड की। जो काराकोरम माउंटेन्स है वो पामीर नॉट और इंडस रिवर के बीच में है इन जम्मू एंड कश्मीर। तो पहली चीज जो आपको याद रखना है, where is Karakoram mountains mountain ranges located. तो क्या बोलोगे आप? Karakoram mountains lie between the Pamir Knot, Central Asia की पामीर नॉट और इंडस रिवर के बीच में है काराकोरम रेंज। कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में। ये जो रीजन है, इस रीजन में बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, जैसे कि बाल्टोरो, सियाचिन, बहुत सारे स्नो कवर्ड माउंटेन पीक्स हैं, जैसे माउंट गॉडविन ऑस्टिन, जिसे हम केटू के नाम से भी जानते हैं, जिसकी हाइट है eight thousand six hundred eleven metres. तो एक बार फिर से सुनो, पामीर नॉट और इंडस रिवर के बीच में है काराकोरम। काराकोरम में बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, जैसे बाल्टोरो और सियाचिन। यहाँ पर स्नो कवर्ड माउंटेन्स भी हैं, जैसे कि माउंट गॉडविन ऑस्टिन, जिसे हम के टू भी कहते हैं, जिसकी हाइट है eight thousand six hundred eleven metres. ये हाईएस्ट पीक है काराकोरम रेंज की और सेकेंड हाईएस्ट पीक है वर्ल्ड की। वर्ल्ड की हाईएस्ट माउंटेन पीक कौन सी है बच्चा? माउंट एवरेस्ट। सेकेंड नंबर किसका आता है? काराकोरम का। First is Mount Everest eight eight nine eight और सेकेंड है काराकोरम की के टू, जिसे हम माउंट गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं। ये किस रेंज के अंदर आता है? तो काराकोरम रेंज के अंदर आता है। ठीक हुई बात? फू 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 क्लियर हुई बात? माउंट गॉडविन ऑस्टिन, जिसे आप के टू भी कहते हो, जिसकी हाइट eight thousand six hundred eleven है, ये पूरे वर्ल्ड की सेकेंड हाईएस्ट पीक है। फर्स्ट कौन सी है? Mount Everest. Towards the south of Karakoram range, Karakoram range के साउथ में लद्दाख और जास्कर मिलेंगे आपको। जैसे ये रही काराकोरम रेंज, काराकोरम रेंज के नीचे मिलेगी लद्दाख रेंज और लद्दाख के नीचे मिलेगी जास्कर रेंज। जो इंडस रिवर है, कश्मीर रिवर में इन्हीं रेंजेस के बीच में फ्लो करती है। जो ये जो रेंजेस हैं इनके बीच में फ्लो करती है हमारी इंडस रिवर। अगर हम हिमालय की बात करें तो Himalaya extend from Indus river in the west to the Brahmaputra river in east. जैसे एक मिनट, हम बात करें तो देखो, सपोज करो ये इंडिया है, इसका नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो ठीक है, वेस्ट में ब्रह्मपुत्र, सॉरी इंडस रिवर से चालू होके ईस्ट में किस रिवर पे ख़त्म होते हैं? ब्रह्मपुत्र रिवर पे ख़त्म होते हैं हमारे Himalaya. Himalaya extend from the Indus river in the west, west में इंडस रिवर से शुरू होते हुए ईस्ट में ब्रह्मपुत्र रिवर पे ख़त्म होते हैं हिमालय। हिमालय का मतलब ही क्या होता है बच्चा? हिम, हिम प्लस आलय। हिम का मतलब होता है बर्फ और आलय का मतलब होता है घर, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? अबोर्ड ऑफ स्नो, बर्फ का घर। ठीक है बात। तो जो वर्ड हिमालय है इसका मतलब होता है abode of snow, snow, abode of snow. Him धन आलय, Himalaya. There are many passes in the Himalayan such as Shipki, Shipki La pass कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। तो वन मार्क क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि कहाँ पर है शिपकीला पास, तो आपको पता होना चाहिए हिमाचल प्रदेश में। नाथुला कहाँ पर है? सिक्किम में है। बॉमडीला कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। तो ये तो तीनों बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए। पहली बात तो abode of peace, abode of snow किसको कहते हैं? हिमालय को। अबोर्ड ऑफ स्नो किसको कहते हैं? हिमालय को। हिमालय में बहुत सारे पासेस हैं, तो एक पास आपको पढ़ना है नाथुला जो कहाँ पर है? सिक्किम में। दूसरा पढ़ना है शिपकीला जो कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। फिर बॉमडीला कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। There are also many valleys, यहाँ पर बहुत सारी वैलीज हैं, कश्मीर वैली है, कांगड़ा वैली है, बहुत सारी बड़ी बड़ी रिवर का ओरिजिन कहाँ से ही होता है बच्चा? हिमालय से ही होता है, जैसे भागीरथी, हाँ, यमुना, फिर आपकी इंडस, ब्रह्मपुत्र, इन सब का ओरिजिन कहाँ से ही हुआ है? हिमालय से ही हुआ है। और इसमें अलकनंदा रिवर को नहीं भूलना, क्योंकि बेटा भागीरथी रिवर और अलकनंदा रिवर ही मिलके किस रिवर को बनाती हैं? गंगा। अभी एक बुक से मैं वीडियो बना रही थी, उसमें था गंगेज, तो बोथ will go, Ganges और गंगा। बेटा बहुत सारी रिवर्स जो फ्लो करती हैं नदर्न प्लेन से, वो फॉल होती हैं बे ऑफ बंगाल में और द अरेबियन सी में। देखो कुछ नदियाँ निकलेंगी नदर्न प्लेन से, कुछ चली जाएंगी बे ऑफ बंगाल में और कुछ कहाँ जाएंगे? अरेबियन सी में। तो बेटा ये जो हिमालय है ना, ये नदर्न बाउंड्री बनाता है। अब बेटा जो हिमालय है ना, हिमालय में थ्री पैरेलल रेंजेस हैं, नॉर्थ टू साउथ, मतलब वन टू थ्री ऐसे थ्री पैरेलल रेंजेस हैं। इसको हम बोलते हैं हिमाद्री, सबसे हाइटेड, ठीक है। सेकंड है हिमाचल, और थर्ड वन है शिवालिक। ठीक है, तो जब आप नॉर्थ से साउथ की तरफ आते जाएंगे हाइट डिक्रीज होती जाएगी। सबसे ज़्यादा हाइट हिमाद्री की है, उसके बाद हिमाचल की, और उसके बाद सबसे कम हाइट है, हाइटेड पीक्स हैं किसकी? शिवालिक की। The height of these ranges decreases from north to south. जैसे नॉर्थ से आप साउथ की तरफ आएंगे हाइट इन रेंजेस की कम होती जाएगी। पहले हम हिमाद्री को देखते हैं बेटा। तो जो हिमाद्री है इसे ही ग्रेटर हिमालय भी कहते हैं। Is the highest mountain range in the world. ये पूरे वर्ल्ड की हाईएस्ट माउंटेन रेंज है कौन? हिमाद्री, जिसे हम ग्रेटर हिमालय भी कहते हैं। इसकी जो most of the mountain peaks हैं वो परमानेंटली स्नो से कवर्ड रहती हैं। Mount Everest 8848, Mount Everest की हाइट क्या है? 8848। अभी मैंने शायद थोड़ी देर पहले 8898 बोला था, 8848, 8848 मीटर्स हाइट है माउंट एवरेस्ट की। अच्छा, शुरू से सुनो, जो हिमाद्री है उसे ग्रेटर हिमालय भी कहते हैं। ये हाईएस्ट माउंटेन रेंज है पूरे वर्ल्ड की। बहुत सारी जो माउंटेन पीक्स हैं हिमाद्री की उनमें परमानेंटली बर्फ जमी हुई है। माउंट एवरेस्ट की हाइट है 8848 मीटर्स, जो कहाँ पर है? नेपाल चाइना बॉर्डर पर है। और ये पूरे वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक है, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट। कंचनजंगा जिसकी हाइट है 8598 मीटर, ये इंडियन हिमालय की हाईएस्ट पीक है। देखो मेरी बात सुनो बेटा, हिमालय इंडिया में भी है, चाइना में भी है, नेपाल में भी है। तो अगर मैं बात करूँ माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है, तो वो तो चाइना नेपाल बॉर्डर पे हो गया, ठीक है, वो इंडिया में नहीं है। तो अगर आपसे कुछ पूछेगा कि इंडिया की हाईएस्ट पीक बताओ, और हिमालय वाली, इंडियन हिमालय की हाईएस्ट पीक, तो क्या बोलोगे आप? कंचनजंगा, जिसकी हाइट है 8598। चलो चलो चलो, Nanga Parbat in Jammu and Kashmir and Nanda Devi in Uttarakhand are some of the important peaks in India. India में हिमालय के इम्पोर्टेंट पीक्स में आएगा नंगा पर्वत और नंदा देवी। अब हम पढ़ेंगे बेटा हिमाचल। हिमाचल को लेजर हिमालयाज भी कहा जाता है। ये कहाँ पर है? हिमाद्री के साउथ में। हिमाद्री, हिमाचल, शिवालिक, तो हिमाद्री के साउथ में हिमाचल, इसे लेसर हिमालय भी कहते हैं। इसकी जो इम्पोर्टेंट माउंटेन रेंजेस है वो है पीर पंजल, धौलाधार। पीर पंजल और धौलाधार किस हिमालय को बिलोंग करते हैं बेटा? तो लेसर हिमालय को बिलोंग करते हैं। जो जम्मू कश्मीर हाईवे है वो यहीं से पास होता है। और किस पास से पास होता है बच्चा? तो बनिहाल पास से। अब मेरी बात ध्यान से सुनो जरा, कि माउंटेन के बीच में अगर आपको नेचुरली रास्ता मिल जाए तो इसे ही हम क्या कहते हैं? पास। अभी हमने नाथुला पास, जोजिला पास, बॉमडीला पास पढ़ा, तो उस टाइम मैं आपको बताना भूल गई कि पास क्या है। Natural way in between the mountain. Mountain से अगर नेचुरली आपको माउंटेन चढ़कर क्रॉस करना नहीं है, माउंटेन के बीच से ही आपको रास्ता मिल जाए जिसके थ्रू आप माउंटेन को क्रॉस कर पाओ, पार कर पाओ, तो उसे क्या कहते हैं? पास। ठीक, कोई बात। तो ये जो, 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 जो जम्मू कश्मीर हाईवे है ये यहीं से पास होता है। कौन से पास से पास होता है? बनिहाल पास से, located in the Pir Panjal range. Pir Panjal range में बनिहाल पास है जिससे ये जम्मू कश्मीर हाईवे पास हुआ है। बहुत सारे पॉपुलर हिल स्टेशन हैं यहाँ पर। कहाँ पर? लेसर हिमालय या हिमाचल में, जैसे शिमला, डलहौजी, कुल्लू, मनाली, मसूरी, नैनीताल, दार्जिलिंग, इन्हीं माउंटेन रेंजेस में है। बेटा जैसे हिमाद्री को हम ग्रेटर हिमालयाज कहते हैं, जैसे हम हिमाचल को लेसर हिमालयाज कहते हैं, वैसे ही शिवालिक को हम आउटर हिमालयाज कहते हैं। Himadri greater Himalaya, Himachal lesser Himalaya, Shivalik outer Himalaya. ये सदर्न मोस्ट माउंटेन रेंज है। जैसे ये रही हिमाद्री, ये रहा हिमाचल और ये रहा शिवालिक, तो ये सदर्न मोस्ट माउंटेन रेंज है। इसके साउथ में फिर कोई माउंटेन रेंज नहीं है। ये जो रेंज है ये लूज डिपॉजिट से बनी है, सॉफ्ट रॉक्स के, सॉफ्ट रॉक के लूज डिपॉजिट से बनी है बच्चा हमारी शिवालिक। इसके अंदर मड भी है और सिल्ट भी है। यहाँ पर लैंडस्लाइड बहुत कॉमन है। हिमालय के इस पार्ट में बहुत ज़्यादा लैंडस्लाइड होती है, भूस्खलन होता है, ज़मीन पे खड़े खड़े घर, व्यक्ति सब नीचे फिसल जाते हैं। कुछ यहाँ पर नैरो वैली हैं जिन्हें हम डून्स कहते हैं, कुछ नैरो वैलीज हैं यहाँ पर जिन्हें हम डून्स कहते हैं। Are found in this region, वो इस रीजन में मिलेंगी। Dehradun is situated in one of such valley, और ऐसी ही एक वैली में क्या सिचुएटेड है? देहरादून। अब हम पूर्वांचल रेंज पढ़ेंगे बेटा। पूर्वांचल, तो यहाँ पर ये जो वर्ड है पूर्व, इसका मतलब ही होता है ईस्ट, है ना। तो अब इससे बात है ये ईस्ट में होंगी। तो ये जो पूर्वांचल रेंजेस हैं ये ईस्टर्न बाउंड्री पर हैं, इंडिया की ईस्टर्न बाउंड्री पे हैं Purvanchal range. They form a series of low hills, यहाँ पर बहुत सारी लो हिल्स हैं। यहाँ पर पटकाई बूम है, नागा हिल्स है, ठीक है। They have Patkai Bum, Naga hills in the north, north में पटकाई बूम और नागा हिल्स हैं। मीज़ो हिल्स साउथ में है और सेंट्रल पार्ट में है गारो, खासी, जयंतिया हिल्स। तो पूर्वांचल रेंज में अगर मैं बात करूँ पटकाई बूम और नागा हिल्स कहाँ पर है तो बोलना नॉर्थ में, मीज़ो कहाँ पर है साउथ में, और बीच में कौन सी है? गारो, खासी, जयंतिया। पटकाई बूम, नागा हिल्स नॉर्थ में मिल जाएंगी और साउथ में जे सॉरी साउथ में नहीं, हाँ साउथ में मीज़ो मिल जाएगी, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है, ये वन मार्क में आप पूछ सकती है, इसलिए ध्यान रखो। नौकालिकाई फॉल कहाँ पर है? पूर्वांचल रेंजेस में है, चेरापूंजी इन मेघालय, मेघालय स्टेट का नाम है, चेरापूंजी प्लेस का नाम है, मतलब एक सिटी है मेघालय में चेरापूंजी है। चेरापूंजी में जो पूर्वांचल रेंजेस है उसमें ही है नौकालिकाई फॉल्स। ये नौकालिकाई फॉल्स का ही पिक्चर है। So student, I am ending this video here only. If you have any doubt, any problem, to write in comment section.